कलर्स के सीरिल मेरा बालम थानेदार में भैसारा परिवार आज बेहत खुश है सभी मिलकर काना जी की पूजा कर रहे हैं लेकिन इस शगुन में ट्विस्ट का अप्शगुन तबा जाता है जब दुधन के अफ़तार में पहुँच जाती है दृष्टी और दृष्टी को देखकर सभी लोग हो गए हैं शौक क्योंकि शादी का लाल जोडा पहन कर सोलहा श्रिंगार करकर दृष्टी यहां पहुच गई है यह बहुत ही जादा हेवी लहंगा है I guess at least 15 kg का होगा and I guess यह ब्राइडल जो अक्चुल ब्राइडल लहंगा होता है यह वही है और एक दो पत्ता मैंने अभी लगाया हुआ है और सीन में मैंने एक और दो पत्ता लगाया हुआ था और इसमें यह ब्राइडल बनते हैं तो एक दिन के लिए एक स्पीरेंस करते हैं इस चीज़ को और मैं पिछले तीन दिन से पहन रही है और एक दो दिन भी पहनोंगी सो हाँ डिफिकल्ट होती हैं जूल्री भी लेकिन जितना भी पेन हो लेकिन मज़ा बहुत आता है क्योंकि आप अच्छे लग रहे होते हो और आप हर किसी का एक ड्रीम होता है कि अच्छे को ब्राइट की तरह देखना अब भी तक तो मेरी शादी हुई नहीं है लेकिन इस तरीके से खुद को देखना इस तरीके से खुद को सजाना वस अच्छी वेरी ओवर्वल्मिंग तो आई इन्जॉड़ी पहनी है बिल्कुल ब्राइट की तरह ही और यह यह जो यह जो लगाया है यह जो लगाया है यह राजस्थानी टच के लिए लगाया है यह जो लगाया है तो वो लगाया हुआ है तो वो लगाया हुआ है और टोटली एक ब्राइट की तरह ही रडी हुई हूई हूँ कमर पर यह भी बांधा हुआ हुआ है जो मुझे बहुत ही जा बैस अभी को जोर का जटका तब लगता है जब दृष्टी बताती है कि उसने और विशेश ने कर ली है शादी तब शुरू होता है असली ड्रामा क्योंकि दृष्टी तो अब बन गई है बुलबुल की जेठानी और देखे आते ही कैसे वो हुकुम चला रही है ऐसे में जहां वीर बुलबुल और बाकी के सबी घरवाले गुस्से में है तो वहीं विशेश की बेटी भी उस पर भड़क रही है अच्छा लगता है कि इसी घर की चोटी बीवनी घर की बड़ी बीवनी के साथ तमीजी से बात कर रही है मैं अपनी पत्ती के खिलाफ एक शब नहीं सुनूगा अपनी हादों मे रहो एंड बहेग रसाद्ट मिशेश भाई अब बुटो याप इजी के साथ अब तमीजी की है अब इजी घर की आशे पीज़ उसे तिक सबाप पीजी ओन के रहे है अच्छा के रहे है पप-पप अथिर्टि क्योंकि या इस नहीं सा पूछिए इस तर क्यों कि अटु रहे हैं? एक बार के लिए आपके दूसरे शादी के लिए रेडी हो गई थी लिए द्रिश्टी को कभी ने उत्राओंगे अब पेरे बाबा की जगा ने द्रिश्टी नहीं ले सकती इस द्रिश्टी जगा नहीं ले सकती है बाबा ने बाबा की बाहिन सब के बीच जब वीर और बुलबुल काना जी का जूला जूलाने जाते हैं तो जिठानी बनी दृष्टी हग जमाने पहुँच जाती है और कहती है कि वो और विशेश जूला जूलाएंगे लेकिन कहानी में ऐसा ट्वेस्ट आता है कि दृष्टी के हातों से जूले की दोर छूट जाती है और वो डोर बुलबुल और वीर थाम लेते हैं और काना जी की पूजा वीर और बुलबुल के ही हातों होती है एक तो ज्यादा शॉकिंग इसलिए है उसके लिए उसके लिए उसके लिए उसके लिए उसके मोगा एंड़ सिखाया है कि हमेशा प्नी फैमिली के ले खड़े रही को अब तुम शादी करके उस घर गई हो और वो देखती है कि अचानक से दृष्टी दी आ जाती है फिर वो कहती है मैं गर की बड़ी बींदनी हो तो पालना भी मैं जुलाओंगी पहली जन मास्ट मी है विच इस बुल-बुल इस बात के लिए साइड नहीं है कि वो पालना जुलाएंगी या उसे इसलिए अंगर नहीं है कि वो यह चीज करना चाहती है उसे ये है उसका पॉस्पेक्टिव स्टैंप पे की इंटेंशन साही नहीं है तो जब बुल-बुल को ये बात पता है तो भगवान जी भगवान जी का वही होता है कि कृष्णा जी भी और भागी भगवान जी भी उनका ही साथ देते हैं जो सच्चे होते हैं लेकिन अब दृष्टी घर में आ गई है जो आकर मचाएगी तांडफ और लाएगी तूफान अब देखना होगा कि वीर और बुल-बुल मिलकर कैसे दृष्टी का सामना करते हैं मुंबै से शीतल कावा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट हम तो आपको 24-7 लगाते ही हैं एंटर्टेन्मेंट की बिंदी तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है आपको पता है आपको क्या करना है आप इसे लाइक करें कमेंट देके अपनी राये जरूर दें क्योंकि आपकी राये हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टन है और इक्स्क्लूसिफ कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अगर आप यही वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को भी फॉलो करें और साथ की साथ हमें फॉलो करें इंस्टाग्राम पर भी और हाँ अब तो हम आगे हैं कि वाट्साइब पर भी ताकि आप ना मिस्स करें इंटर्टेन्मेंट का कोई भी अपडेट